एक दिन भगवान गनेज को खेलने का मन हो रहा था, तभी उनको एक बिल्ली दिखी और वे उसके साथ खेलने लगे, उनका खेल होने के बाद वे अपने घर चले आए, अपने घर में जाते उन्होंने देखा माता पारवती को चोट लगी है, तभी गनेज जी ने कहा, माता प जानवर को चोट पहुचाई है, और उसकी सजा मुझे मिली है, गनेज को अपने गलती का एहसास हो गया, और उन्होंने माफी मांगते हुए कहा, कि वे ऐसा कभी नहीं करेंगी, जैसे मनुष्य को इस दुनिया में रहने का आधिकार है, वैसे ही जानवरों को भी पूरा आ झाल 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